पाठ दो, मेरा बचपन। मेरे पिता करमचंद गांधी थे। वे राजकोट के दीवान थे। वे सत्यप्रिय, साहसी और उदार व्यक्ति थे। वे सदा उचित न्याय करते थे। मेरी माता का स्वभाव बहुत अच्छा था। वे धार्मिक विचारों की महिला थीं। वह पूजा पाठ किए बिना भोजन नहीं करती थीं। 2 अक्टूबर अठारह को पोरबंदर में मेरा जन्म हुआ। पोरबंदर से पिताजी जब राजकोट गए, तब मेरी उम्र सात वर्ष की रही होगी। पाठशाला से फिर ऊपर के स्कूल में और वहाँ से हाई स्कूल में गया। मुझे याद नहीं है कि मैंने कभी भी किसी शिक्षक या किसी लड़के से झूठ बोला हो। मैं बहुत संकोची था। एक बार पिताजी श्रवण पितृभक्ति नामक नाटक की एक किताब लाए थे। मैंने उसे बड़े शौक से पढ़ा। उन्हीं दिनों शीशे में तस्वीर दिखाने वाले लोग आया करते थे। तभी मैंने अपने अंधे माता पिता को बहंगी में बैठा कर ले जाने वाले श्रवण कुमार का चित्र देखा। इन बातों का मेरे मन पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ा। मन ही मन मैंने कहा कि मैं भी श्रवण की तरह बनूँगा। मैंने सत्यवादी हरीशचंद्र नाटक भी देखा। बार बार उसे देखने की इच्छा होती। हरीशचंद्र के सपने आते। बार बार मेरे मन में ये बात उठती कि सभी हरीशचंद्र की तरह सत्यवादी क्यों ना बने। यही बात मन में बैठ गई कि चाहे हरीशचंद्र की भांति दुख उठाना पड़े, पर सत्य को कभी नहीं छोड़ना चाहिए। जब मैं केवल तेरह वर्ष का था, तभी मेरा विवाह कस्तूरबा के साथ हो गया था, मगर मेरी पढ़ाई चलती रही। पांचवी और छठी कक्षा में तो छात्रवृत्तियाँ मिली थीं। अपने आचरण की ओर मैं ध्यान देता था। इसमें यदि कोई भूल हो जाती तो मेरी आँखों में आँसू भर जाते। शिक्षक का कुछ कहना ही मेरे लिए असह्य हो जाता। अपने से बड़ों तथा शिक्षकों का अप्रसन्न होना मुझे सहन नहीं हो पाता था। मैंने पुस्तकों में पढ़ा था कि खुली हवा में घूमना स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होता है। ये बात मुझे अच्छी लगी और तभी से मैंने सैर करने की आदत डाल ली। सैर करना भी एक प्रकार का व्यायाम ही है। इससे मेरा शरीर मज़बूत हो गया। एक भूल की सजा मैं आज तक पा रहा हूँ। पढ़ाई में अक्षर अच्छे होने की ज़रूरत नहीं। ये गलत विचार मेरे मन में इंग्लैंड जाने तक रहा। आगे चलकर दूसरों के मोती जैसे अक्षर देखकर मैं बहुत पछताया। मैंने देखा कि अक्षर बुरे होना अपूर्ण शिक्षा की निशानी है। बाद में मैंने अपने अक्षर सुधारने का प्रयत्न किया, परंतु पके घड़े पर कहीं मिट्टी चढ़ सकती है। सुलेख शिक्षा का ज़रूरी अंग है, उसके लिए चित्रकारी सीखनी चाहिए। बालक जब चित्रकला सीखकर चित्र बनाना जान जाता है, तब यदि अक्षर लिखना सीखे तो उसके अक्षर मोती जैसे हो जाते हैं।
मेरे संस्कृत के शिक्षक काम लेने में बड़े सख्त थे, फारसी के शिक्षक नरम थे। विद्यार्थी आपस में बातें भी करते कि फारसी बहुत सरल है। ये सुनकर मैं ललचाया और एक दिन फारसी की कक्षा में जा बैठा। ये देखकर संस्कृत के शिक्षक ने मुझे बुलाया और समझाया, तुमको संस्कृत समझने में कोई कठिनाई हो तो मुझे बताओ, मैं तो सब विद्यार्थियों को अच्छी तरह संस्कृत पढ़ाना चाहता हूँ। आगे चलकर इसमें रस ही रस है। देखो, हिम्मत ना हारो, तुम फिर मेरी कक्षा में आकर बैठो। मैं उन शिक्षक के प्रेम के कारण इनकार।